आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की फोटो कीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाउ प्रश्च है Ascaris का सामानी नाम है एक शिप फर्म, दो पिन वर्म, तीन टेप फर्म और चार राउंड वर्म तो चलिए जानते हैं हमारे प्रश्च का उत्तर जो Ascaris होता है इसका पूरा राव है Ascaris Vulgaris Ascaris Vulgaris और ये जो Ascaris Vulgaris है ये आता है संग निमेटोडा से ये संग निमेटोडा ये जिसे हम कहते हैं Ascaris Helmetis उसका सदसे होता है और जो निमेटोडा के सदसे होते हैं वे सभी के शरीर जो होते हैं वे बेलनाकार होते हैं तो शरीर यहाँ पर बेलनाकार होते हैं और इन बेलनाकार शरीरों के उपर जो होती है, वो म्यूकस की एक पर्त होती है, तो इनके उपर म्यूकस की पर्त पाई जाती है, ये म्यूकस की पर्त इन पर क्यों पाई जाती है, क्योंकि जो एसकारस होते हैं, ये परजीवी जीव हैं, और ये परजीवी होते हैं, किसके ये परजीवी होते ह मनुशे के तो ये परजीवी है मनुशे के मनुशे के आत में रहते हैं या मनुशे के पाचल तत्र होते हैं वहाँ ये पाए जाते हैं असकैरस और इसी वज़े से इनके उपर म्यूकस की पर्त पाई जाती है ये जो असकैरस होते हैं हम देखते हैं कि इन में आपको केवल अनुदैर्द पेशियां ही मिलती है तो यहाँ पर केवल अनुदैर्द पेशियां मिलती है अनुप्रस्त पेशियां यहाँ पर नहीं मिलती और क्योंकि यहाँ पर अनुदैर्द पेशियां मिलती है तो यदि हम इसको ये जो इसकारिस है इसको नमक के गोल में रखे तो इसकारिस जो होता है वो पूरा छोटे छोटे रेशो में परिवर्टित हो जाता है और इसी कारण ये जो एसकारस होता है यदि हम इस पर थोड़ा सा नमक डाल दे तो क्या होता है इसका शरीर पूरी तरह से घूम जाता है तो क्योंकि शरीर घूम जाता है, इस कारण ही हम इसे कहते हैं, क्या हम इसे कहते हैं, राउंड वर्म, इसे कहा जाता है, राउंड वर्म भी, तो यहाँ पर जो दिये गया हमारे विकल्प है, हमें विकल्प चार, राउंड वर्म हमारे प्रश्न का सही उत्तर है, शिप वर्म किसे कहते हैं या पिन वर्म किसे कहते हैं और टेप वर्म जो टेप वर्म होते हैं ये आते हैं प्लाटी हेलमेंथीस से जिनका नाम होता है टीनिया तो इसका नाम होता है टीनिया तो ये हमारे प्रश्न का गलत विकल्प होगा जो शिप वर्म होते हैं ये आपके कुछ जली होते हैं जिने कहा जाता है शिप वर्म इस कारण ये भी हमारे प्रश्न का गलत विकल्प होगा जो पिन वर्म होते हैं उनमें हम देखते हैं कि मुखांग जो होते हैं वह पिन समान होते हैं तो उनमें जो मुखांग होते हैं वह पिन के समान होते हैं इस कारण उन्हें हम क्या लिया आता है तो ये भी हमारे प्रश्ण का गलत विकल्प होगा और विकल्प चार हमारे प्रश्ण का सही उत्तर है आशा करते हैं आपको उत्र समझ में आया होगा धन्यवाद क्लासिक स्ट्वेल से लेके नीट आयाईटी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक तस मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउट नेटा या वाट्साप कीजिए अपने डाउट्स आट चार्सो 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 पर